हरियाणा में विधानसभा चुनाव से पहले सरकार कर्मचारियों के लाभ के लिए कुछ महत्वपूर्ण फैसले ले रही है। सरकार ने कच्चे कर्मचारियों को सुनिश्चित करने के लिए एक मसौदा तैयार किया है। इसके तहत डीसी दर पर काम करने वाले उन कर्मचारियों की पुष्टि करनी होगी, जिनका काम संतोषजनक है और जो स्वीकृत पद के खिलाफ काम कर रहे हैं। हालाँकि, सरकार ने अभी तक ये तय नहीं किया है कि पाँच साल से काम कर रहे कर्मचारियों को शामिल किया जाए या सात साल से काम कर रहे कर्मचारियों को। इस संबंध में उच्च स्तर पर चर्चा की जा रही है। ये संभावना है कि सरकार जल्द ही इस मसौदे को तैयार करेगी और कच्चे कर्मचारियों के लिए नीति जारी करेगी। इससे पहले हरियाणा सरकार को स्थायी कर्मचारियों और कच्चे कर्मचारियों के संबंध में सभी विभागों के प्रमुखों से पूरी जानकारी मिली थी। मुख्य सचिव ने पिछले महीने सभी रिक्त और भरे हुए पदों का विवरण मांगा था। समूह डी और सी के कच्चे कर्मचारियों का विवरण लिया गया है, जिसमें डीसी दर तदर्थ नीति दो के तहत लगे संविदात्मक कर्मचारी शामिल हैं। साथ ही, सरकार का इरादा शुरुआत में डीसी दर और एडहॉक पर लगे कर्मचारियों को मजबूत करने का अवसर देना है। इसका पालन अन्य श्रेणियों के कर्मचारियों द्वारा किया जाएगा क्योंकि हरियाणा ने विभिन्न आउटसोर्सिंग नीतियों के तहत अनुबंध के आधार पर कर्मचारियों की भर्ती की है। मुख्यमंत्री कार्यालय के एक अधिकारी ने बताया कि मसौदे को अंतिम रूप देने के लिए जल्द ही मुख्यमंत्री के साथ बैठक होनी है। इसके बाद कच्चे कर्मचारियों को सुनिश्चित करने का रास्ता साफ हो जाएगा।